Hello friends, welcome to the new episode of Sports Talk with Abhishek Jha Friends, Indian Super League में आज मैच खिला गया North East United बनाम Delhi Dynamo's के बीच में और मैच शुरू होने से पहले North East United के जितने भी फैंस थे सबने यही उमीद की थी कि शायद आज उनकी टीम इस मैच को जीत लेगी Delhi Dynamo's के अगेंस्ट और पॉइंस टेबल मन नमबर थ्री पोजिशन पर जाकर बैट जाएगी लेकिन फुटबॉल में कहते हैं कि जैसा आप सोचते हैं अमूवन वैसा होता है इसकी कोई गैरेंटी नहीं दे सकता और एक बार फिर इस मैच को वो सिर्फ ड्रॉ करा पाई यानि कि ये मुकाबला एक-एक की बराबरी पर खतम हुआ और कह सकते हैं कि दो पॉइंस जो उन्हें लेने चाहिए थे और इस मैच से वो उन्होंने ड्रॉप किया ये आठवा मैच था नॉर्थ इस उनाइटेड का जब वो अपने घर में खेल रही थी और इन आठ मैचस में से सिर्फ दो मैचस में नॉर्थ इस उनाइटेड की टीम जीती है पांच मैच ड्रॉ रहे हैं और एक मैच में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है जो दो मैचस नॉर्थ इस उनाइटेड अपने घर में इस सीजन में अब तक जीती है उसमें से एक मैच केरला ब्लास्टर्स के अगेंस्ट बहुत ही हिस्टोरिकल मैच था जिस मैच के आखरी 90 मिनट के बाद जो इंजिरी टाइम में 2-3 मिनट बाकी थे उसमें 2 गोल मारते वे नॉर्थ इस उनाइटेड की टीम जैसे तैसे मैच जीतने में सफल हुई थी उसमें से एक गोल ओग बीचे का भी था और दूसरा मैच जो वो जीती थी वो टीम थी 99 अनेपसी जो की खुद स्ट्रॉगल कर रही है इस सीजन लेकिन एक मैच वो हार चुकी थी और जिस टीम के खिलाफ वो हारी थी वो थी पुने सिटी की टीम ने उने हाराया था ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक हो सकता है नॉर्थ इस उनाइड़ के लिए चलिए आज के मैच को मैं एनलाइज करता हूँ नॉर्थ इस उनाइड़ बना डेली डैनमोस के बीच मैच खिला गया और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये मैच एक एक की बराबरी पर समाप्त हुआ उमीद की जा रही थी कि नॉर्थ इस उनाइड़ की टीम बिल्कुल फ्री फ्लोइंग फुट बाल खेले की शुरुबात भी उन्होंने ऐसा ही किया लेकिन पहला मौका डेली डैनमोस के पास बना जब मकाबले के 24 वे मिनट में एक गोल माउथ के सामने जो उनके डिफेंसिव मिट फिल्डर थे उनसे एक चूक हुई और जो बैक पास कर रहे थे अपने गोल कीपर को वहां से गेन को टैकल कर लिया था डेली डैनमोस के खिलाडी ने और बिल्कुल गोल माउथ के सामने से उन्होंने हिट किया था लेकिन शुक्र मनाईए कि जैसे तैसे गोल कीपर ने उस गोल को पचा या अदरवाइस बहुत जादा मुश्किले बढ़ सकती थी पहले हाफ में नौर्थ यूनाइटिट की टीम पीछे जा सकती थी लेकिन पहले हाफ में एक आद मौके बने नौर्थ यूनाइटिट की टीम के लिए भी ओग बीचे पर बहुत जादा नजरे थी क्योंकि लगा तो उसके बाद से strategy में थोड़ी बहुत परिवरतर देखने को मिला, one touch football खेलती हुई North East United की टीम नजर आ रहे थी, वही Delhi Dynamo's की टीम का confidence बहुत high था, क्योंकि पिछले तीन मैचेस की अगर मैं बात करो, जिसमें से उन्होंने दो मैचेस में जीत दर्ज की थी, और एकसी गोवा के अगेस जो अपने आखरी मैच में डेली में ड्रॉग खेले थे, उसके बाद से उनके खिलाडियों का जो एक confidence था, वो अलगी नजर आ रहा था इस मैच में, और लगातार उनकी तरफ से भी counter attack हो रहे थे, अच्छे counter attack हो रहे थे, और उसका फाइदा भी मिला मुकाबले के सरसथवे मिनट में जब डेली डैनमोस के खिलाडी मारको टेवार ने बहुत ही खुबसूरा तंदाज में पहला गोल कर दिया और अपनी टीम को एक शुन्नी की बड़ा दिला दिया और वहाँ पर ऐसा लगा, कि कहीं North East United की टीम इस सीजन अपने घर में खेलते हुए, कहीं दूसरा मैच भी न हार जाए, लेकिन अच्छी बात रही, ओक बिचे ने मुकाबले के सतरवे मिनट में पेनल्टी की खासल कर लिया, और वहाँ से उन्होंने असानी के साथ गोल जो एक लगाया अपनी टीम के के लिए, वहाँ से North East United की टीम ने इस मैच को एक एक के बराबरी पर सबाप किया, इस सीजन ओग बिचे के नाम ये दसवा गोल था, और आपको याद होगा, फेरन कौरो बिनास फिलहाल, इंडियन सूपर लीग में सबसे ज़्यादा गोल लगाने वाले सीजन के खिरारी है इक 11 गोल लगा चुके हैं, लेकिन ओग बीचे भी उन से पीछे नहीं हैं, लेकिन अब बड़ी बात ये है कि North East United की टीम ने 15 मैचेस के लिए हैं, 24 पॉइंट्स हैं, 3 मैचेस बाकी हैं और इन 3 मैचेस में उन्हें किसी भी हालत में कम से कम 9 पॉइंट्स लेने होंगे, या कि डेली डैनमोस के लिए सफर में कुछ इस सीजन के अगर मैं बात करो तो बाकी हैं नहीं, लेकिन फिर भी जिस तरीके से डेली डैनमोस की टीम ने पिछले 4 मैचेस में परफॉर्मिस किया है, प्रॉमिसिंग नजर आई है, लेकिन सारी बाते North East United की तरफ जाती है, क्या North East United की टीम, इंडियन सूपर लिग के इतिहास में पहली बार नौक आउट स्टेज में पहुँच पाएगी, ये देखना दिल्चस्क होगा, साइनिंग आफ, अभी शेक कुमार चाह